हाईकोर्ट द्वारा ओबीसी आरक्षण को रद्द करने के बाद विपक्ष ने भारतीय जनता पार्टी को आड़े हाथों लिया। हालाँकि इसके बाद योगी सरकार ने इसको लेकर एक डेडिकेटेड आयोग भी बना दिया। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेन्द्र सिंह चौधरी जी। सर, जिस तरीके से हाईकोर्ट ने जब इसको रद्द किया, उसके बाद तुरंत भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये कहा गया कि किसी के साथ अन्याय नहीं होने दिया जाएगा। अब डेडिकेटेड आयोग बनाया गया, क्या लगता है कब तक रिपोर्ट होगी और अगला कदम क्या होगा सर?
नहीं, माननीय न्यायालय के आदेश के तुरंत बाद सरकार ने आयोग बनाया है और आयोग ट्रिपल सी के आधार पर आंकड़े उपलब्ध कराने के लिए और सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है उसमें समय अवधि बढ़ाने के लिए। लेकिन मैं आप लोगों के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि ये 2010 का आदेश है और 2010 के पंचायत के चुनाव, बाद में 2012 के नगर निकायों के चुनाव, फिर 2015 के पंचायतों के चुनाव, इसी रैपिड सर्वे के आधार पर जो जिलाधिकारी की अध्यक्षता में एक सर्वे होता है, रैपिड सर्वे, उसी आधार पर पिछड़े वर्गों की आबादी के आकलन आते हैं, तो उसी आधार पर। और उसमें जो samajwadiparty के, बीएसपी के लोग भाई हमारे आज इस विषय को लेकर प्रश्न खड़े कर रहे हैं, वो उनकी सरकारों के समय ही है। मैं उन सबसे कहना चाहता हूँ प्रदेश कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हमारी योगी जी की सरकार और हमारी पार्टी <clears throat> किसी के साथ अन्याय नहीं होने देगी। और सरकार संकल्पित है, पार्टी संकल्पित है कि पिछड़े वर्गों को नियमानुसार आरक्षण के बाद ही चुनाव होंगे। और इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री ने भी कहा कि हमें जो भी विधि सम्मत कदम उठाने उठाएँगे और इसी परिप्रेक्ष्य में सरकार सुप्रीम कोर्ट भी मार्गदर्शन के लिए गई है।
ठीक है सर, तारीखों की तो अगर बात करी जाए आयोग अपनी रिपोर्ट देगा, लेकिन निकाय चुनाव की सर तैयारियों की बात कर लेते, क्योंकि आप लोग तो सर लगातार तैयारी भी कर रहे थे, आवेदन भी आ रहे थे, तैयारियों को अब किस तरीके से सर आगे बढ़ाया जाएगा सर?
नहीं, हमारी पूरी तैयारी है और संगठन की नियमित रूप से गतिविधि हमारे यहाँ चलती है, चाहे हमारी विचारधारा से जुड़े विषय हों, हमारे संगठनात्मक कार्यक्रम अभियान हों, हमारी सरकारों के काम के संबंध में कोई गोष्ठी हो, पार्टी के कार्यक्रम हो, सेवा के काम हो, रचनात्मक काम हो, पार्टी की सक्रियता बनी रहती है लगातार और उसी में से हम लोग तैयारी करते रहते हैं अपने चुनाव की। तो हमारी पूरी तैयारी है, आज भी तैयारी है, आज चुनाव होंगे हम आज भी तैयार हैं और बाकी जैसा समय अवधि तय होगी हमारी पूरी तैयारी है। हमें पूरा विश्वास है कि हम लोग पूरी तैयारी के साथ चुनाव में जाएँगे।
2024 के लोकसभा चुनाव की सर अगर बात करें, जिस तरीके से जहां तक मुझे पता चला है भारतीय जनता पार्टी लगातार मंथन कर रही है, वो चाहे खतौली की सीट पर हार को लेकर हो या बाकी जगहों को लेकर, क्या लगता है किस तरीके की तैयारियां रहेंगी, कितनी सीटों पर लेकर आप अपना सर एक लक्ष्य चल रहे हैं सर?
हमारी, जैसे मैंने कहा, चाहे लोकसभा चुनाव हो चाहे विधानसभा चुनाव हो, हम अपनी पूरी तैयारी हम, हम लोग कर रहे हैं। और केंद्रीय भारतीय जनता पार्टी के लोग भी लोकसभा को चुनाव को लेकर जो हारी हुई सीटें हैं उसके लोकसभा प्रवास योजना के तहत भारत सरकार के माननीय मंत्रीगण के सबके प्रवास भी हम सब लोगों के प्रवास हो रहे हैं। तो जो भी स्थानीय परिस्थिति है, हमारे कार्यकर्ता हैं, सरकारों के काम हैं और संगठनात्मक स्ट्रक्चर है, हम सब अपना अपडेट हमारा है। और बाकी अभी समय है और पूरे समय में हम अपनी गतिविधियों के माध्यम से, संगठनात्मक गतिविधि, अपनी सरकार के काम, इनके काम के माध्यम से हम जनता के बीच में रहेंगे, जनता के बीच में हैं और हम चुनाव तक अपना पूरा स्ट्रक्चर तैयार करके जनता के बीच में जाएंगे। माने मोदी जी ने जो सरकार के समय उनके काम हुए हैं, उन कामों को रिपोर्ट कार्ड लेकर जनता के बीच में जाएंगे।
अच्छा सर, samajwadiparty द्वारा सर लगातार कह सकते हैं बार बार डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य पर टिप्पणी करना, खुद केशव प्रसाद मौर्य ने एक कार्यक्रम में कहा है कि samajwadiparty जो है वो बौखलाई हुई है, केशव चालीसा बगैर जो है उनकी राजनीति पूरी नहीं हो रही है। कितना ठीक है सर ये?
नहीं, केशव जी भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, हमारे पिछड़े वर्गों से, वर्ग से आते हैं, डिप्टी सीएम हैं। samajwadiparty का इतिहास है कि वो पिछड़ों के नाम पे केवल एक बिरादरी और एक परिवार की बात करते हैं। अब उन्हें हो सकता है कि भाई केशव जी जिस समुदाय से, वर्ग से आते हैं, उस वर्ग के प्रति उनके मन में कोई दुराभाव हो, क्योंकि उन्हें लगता ही है कि भाई हमारे लिए कोई चैलेंज हो सकता है, क्योंकि वो आज भी अपनी जाति, समाज और परिवार से आगे नहीं बढ़ पाए।
जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर सर बात करें, योगी सरकार भी लगातार प्रयास कर रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन भी तमाम तरीके की चीज़ें हो रही हैं, क्या लगता है कहीं ना कहीं से UTTAR PRADESH की जो एक छवि है वो और ज़्यादा विस्तारित हो पाएगी, डेवलप हो पाएगी सर?
नहीं, छवि तो UTTAR PRADESH की माननीय योगी जी के नेतृत्व में बदली है। सारे पैरामीटर पे UTTAR PRADESH की सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है। अब आप देख रहे हैं अभी इन्वेस्टर समिट होनी है, UTTAR PRADESH सरकार के माननीय मंत्रीगण बाहर विदेशों में भी गए हैं, बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला है, अच्छे तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ जी ट्वेंटी से संबंधित जो भी कार्यक्रम है, कार्यक्रम डिजाइन होंगे। मुझे लगता है नोएडा, शायद आगरा में इस तरह या जो भी कार्यक्रम अभी आए होंगे, मुझे उसकी जानकारी नहीं है। जानकारी करके हम लोग UTTAR PRADESH की छवि को, UTTAR PRADESH की छवि पहले से अच्छी है और बेहतर करने का।
अच्छा, विदेश दौरे की सर आपने बात करी है, अब देश दौरे पर भी जा रहे हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मुंबई जा रहे हैं सर, तमाम राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभारों की भी सर जिम्मेदारी लगाई गई है, चाहे उसमें सुरेश खन्ना हो, सूर्य प्रताप शाही हैं, तो लगता है कि कहीं ना कहीं से एक जो बड़ा निवेश है वो इस बार की ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में UTTAR PRADESH में आएगा सर?
UTTAR PRADESH की कानून व्यवस्था के बाद UTTAR PRADESH का माहौल बहुत अच्छा हुआ है और पूरे देश की दुनिया की निगाह UTTAR PRADESH में है। निवेशकों के लिए अनुकूल माहौल है UTTAR PRADESH में और इसके लिए सरकार, हमारी सरकार के मुखिया, मुख्यमंत्री जी और सभी माननीय मंत्रीगण और सभी लोग इसके लिए प्रयत्नशील हैं। अभी विदेशों दौरा में भी गए हैं और अपने देश में भी माननीय मुख्यमंत्री जी के अन्य माननीय मंत्रीगणों के कार्यक्रम लगे हैं। तो UTTAR PRADESH की बेहतरी के लिए पूरी सरकार संकल्पित है और उस काम को हम लोग आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेन्द्र चौधरी मौजूद थे और साफ तौर पर उनका कहना यह है कि samajwadiparty लगातार भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की नीति स्पष्ट है कि बिना आरक्षण के निकाय चुनाव संपन्न नहीं होंगे और उसी के साथ साथ ग्लोबल इन्वेस्टर के जरिए तमाम एक बड़ा निवेश UTTAR PRADESH में आने जा रहा है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट आशीष के साथ संदीप खेर, BHARat SAMACHar.